हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सबको सबसे पहले हैप्पी न्यू ईयर। और ये जो है एक दिन पहले का ब्लॉग है, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर का। और यहाँ पे ये अभी ना शाम का टाइम हो रहा था, तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ ना, यहाँ पे जो है अभी अभी मैं नहाई थी और कपड़े भी लगाई थी। और दो तीन दिन, मतलब दो दिन नहीं, तीन से चार दिन करीब हम लोग गांव में थे, मैं अकेले और हस्बैंड और तीनों बच्चे यहीं पे थे। तो काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम अभी हमारे में मतलब आ गया था, तो अभी मैं आगे बताती हूँ क्या था वो। तो यहाँ पे मैं कपड़े धोई थी, तो कपड़े अभी मैं सुखा देती हूँ। और अभी मैंने ना कुछ भी खाया पिया नहीं है सुबह से, आ, मतलब शाम का टाइम करीब चार साढ़े चार का टाइम हो रहा था। तो यहाँ पे अभी मैं कपड़े पसार देती हूँ और अभी <laughs> मैं जा रही हूँ खाने, मतलब नाश्ता वगैरह तो हल्का मैं की थी, आ, खाना नहीं खाई थी। और यहाँ पे सबसे पहले मैं आई, नहाई, उसके बाद जो है फिर चाय वगैरह मैं पी। और यहाँ पे ये देखिए बेड वगैरह भी मैं ठीक कर देती हूँ। तो तीने तीनों बच्चे ना यहाँ पे घर में अकेले थे और अकेले मतलब मनीषा सब काम वाम मतलब करती थी। तो यहाँ पे मैं आई, फिर घर का सारा काम की, झाड़ू पोछा वगैरह, बेड वगैरह ठीक की। मनीषा वैसे करती है। तो फिर से मैं आके और सारा काम की, नहा ली अभी। तो फ्रेंड्स अभी ना मैं सो के उठी हूँ और काफ़ी टाइम बाद में मैं वीडियो बना रही हूँ और काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ। तो आज है साल का लास्ट दिन और घर में अभी मैं हूँ और डुग्गू है और मनीषा है, तीन जने हैं। और हस्बैंड और गोलू जो है घर में ही है, मतलब गांव में। तो और तीन दिन ना मैं घर पे भी रही थी और तीनों बच्चे यहाँ पे रहे थे, मतलब आ, मैं हस्बैंड गांव में ही थे, कुछ काम था बहुत, मतलब क्या बताऊँ, ये जो 2023 था ना हमारे लिए इतना मतलब बेकार दिन गया ना, बहुत बेकार। ऐसा आ, साल ना हम लोग का कभी नहीं आया था इतने दिनों से, मतलब इतना साल कट गया, आ, ऐसा साल हम लोग के लिए नहीं आया था। 2000 ये तेईस जो आज चला जाएगा, मतलब अभी थोड़ी देर में चला जाएगा, पाँच दस मिनट के करीब। और मनीषा और डुग्गू ना बाहर जो है बच्चे, सभी लोग बच्चे जो है वही कुछ पैसे मिला के <laughs> बीस तीस रुपये मिला के ना केक कटिंग वगैरह जो है वहाँ पे हो रहा हो रहा है और डांस वगैरह हो रहा है बच्चों का। तो अभी मैं सो गई थी एक ही बार बच्चों को खाना खिला के और मैं सो गई थी। और आज ही हम लोग आए थे, मतलब शाम को ही आए थे। और फिर हस्बैंड को और गोलू जो है चले गए घर। और क्या हुआ? तो ये है और मैं क्या बताऊँ, आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। और इतना दिन मेरा ना ब्लॉग नहीं गया तो कल कल जो है नया साल है और आज
हैप्पी न्यू ईयर
आज साल का लास्ट दिन है तो ये
सब लोग केक लगा दिया तो इतना भी लग गया।
केक खाया?
केक खत्म ही हो गया लगा लगा के।
केक लगा के ही ख़त्म हो गया?
हाँ वो थोड़ा सा आधा बचा है।
मिला कि नहीं तुमको?
मिलेगा?
अच्छा मिलेगा।
उल्लू बना। अभी पूरा केक बचा हुआ।
छोटा सा केक आया था तो वही बच्चे बच्चे जो अभी सभी लोग मिला मतलब मुँह में लगा रहे हैं। तो ये है और काफ़ी दिनों के बाद मेरा ब्लॉग जो है कल जाएगा और 2023 को भूल जाते हैं। और आने वाला जो 2024 है, भगवान करे हमारे लिए अच्छा हो और आप लोग के लिए बहुत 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 अच्छा हो। तो आप सबको हैप्पी न्यू ईयर और अभी रात का टाइम हो रहा है मतलब बारह करीब बजने वाला है। तो ये है और मेरा फेस अभी आप देख सकते हो, पूरा ना फूल गया है। तो ये है बहुत मतलब बहुत ख़राब दिन गए हैं दो, ये दो चार दिन जो हम लोग का गया ना, ये दो मतलब ये दो चार दिन क्या मतलब पूरा साल ही हम लोग का बहुत ज़्यादा ख़राब दिन गया था मतलब बहुत ज़्यादा। और कहते हैं ना कि जब घर में अब मतलब मुसीबत आता है ना तो अपने भी साथ जो है छोड़ देते हैं तो वो हाल हम लोग के साथ हुआ है। और बस ये मैं क्या बोलूँ, और अभी जो है नींद नहीं आ रहा है, अभी अभी सो के उठी हूँ ना, और बच्चे लोग अभी आए नहीं हैं, वो डुग्गू और मनीषा। तो अभी केक वगैरह कट रहा है और गाने अभी यहाँ पे बज रहे हैं। और वीडियो भी मतलब कुछ भी शूट करने का भी मन नहीं होता है, अगर घर में प्रॉब्लम चलते हैं ना, और मतलब कुछ भी वीडियो शूट करने का मन नहीं करता है। तो यही था। और तो चलिए एक ही बार मिलती हूँ कल आ, साल का पहला दिन में, और आप सबको फिर से हैप्पी न्यू ईयर। तो ये मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और फिर से आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। और यहाँ पे ना सुबह सुबह का टाइम हो रहा है, अभी मैं झाड़ू पोछा घर के ये सारे काम वगैरह जो है मैं अभी निपटा रही हूँ। और आज अभी नहाना है, सबसे पहले पूजा वगैरह करना है और डुग्गू को भी नहलाऊंगी क्योंकि डुग्गू को मैं ही नहला देती हूँ और ये बच्चे तो बड़े बड़े हो गए तो ये खुद से नहा लेते हैं। तो यही था, अभी मेरा सारा मॉर्निंग का काम हो गया था, अब बस मुझे नहाने जाना था। और मतलब अभी काफ़ी टाइम हो गया था, नौ साढ़े नौ बज गया था सारे घर के काम की ना। और लेट भी उठे थे आज क्योंकि बच्चों का भी छुट्टी चल रहा है ना तो जल्दी उठना होता नहीं है मतलब वही आठ बजे तक ही उठती हूँ और फिर <laughs> कोई टेंशन नहीं रहता है कि बच्चों का लंच बॉक्स बना, लंच बनाओ, टिफ़िन बनाओ, ये सब कोई टेंशन नहीं रहता है। तो फिर अभी छुट्टियाँ चल रहा है इसलिए लेट ही उठती हूँ। तो बस अभी मैं नहा के आ गई थी और नहा के आने के बाद अभी बालों को मैं अच्छे से झाड़ लेती हूँ। उसके बाद जो है अभी मैं मॉर्निंग का पूजा करूँगी।
अरे बाबा ब्रेड तो ले आए पर कुछ खाने
तो यहाँ पे मैं दिया जला रही थी। तो आजकल क्या होता है ना, ठंडे, ठंडा में घी जो रखा रहता है ना, वो थोड़ा सा मतलब टाइट हो जाता है और उसको पिघालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैंने क्या किया, इसमें कपूर डाल के, एक कपूर डाली हूँ तो ये पिघल गया है घी। उसके बाद मैं इसमें ये बाती डाल देती हूँ और दिया जला देती हूँ। तो मैं सिंपल जैसे मैं घर में पूजा करती हूँ ना, वैसे सिंपल पूजा मतलब रोज़ के जैसे आज भी मैं पूजा कर लेती हूँ। और अभी यहाँ पे डुग्गू को भी भूख लग गया था क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया था।
गाइस मेरा मोए मोए हो गया, मेरा हाथ नहीं है। मेरा मोए मोए हो गया, मेरा हाथ नहीं है गाइस।
तो यहाँ पे ये देखिए डुग्गू भी पूजा करता है। तो मैं जो जो करूँगी ना, इसको वो भी करना है, मतलब सारा काम बोलता है मैं भी करूँगा, मैं भी करूँगा। तो इस तरीके से अभी मेरा पूजा भी हो गया था और आ, आने वाला जो मतलब ये जो साल है, भगवान हम सब पे अपना कृपा बनाए रखे। और अभी मैं आ गई थी किचन में, तो किचन में अभी मैं कुछ खाना वगैरह जो है बना लेती हूँ। अभी मैं सबसे पहले चाय बनाती हूँ क्योंकि बिना मतलब सुबह से एक बार भी चाय नहीं पीऊँ ना तो फिर मेरे सर में ना दर्द हो, होने लग जाता है। और मेरा ना चाय का आदत हो गया है पता नहीं, तो इसी तरीके से अभी मैं चाय पी ली थी। उसके बाद अभी मैं खिचड़ी बना रही थी, तो कुछ कुछ सब्जी रखा हुआ था घर में, गाजर था, फूल गोभी था और आलू और मटर ये सब था। तो ये सब डाल के और मैं खिचड़ी बना रही थी। तो मैं सोची कि कुछ मीठा बनाऊँगी, तो मीठा भी मतलब खाने का भी टाइम हो गया था, भूख भी लगा था बच्चों को, तो मैंने कहा कि चलो मीठा जो है शाम को बनाऊँगी। और यहाँ पे मैं खिचड़ी बना रही थी, तो ये देखिए। और इस तरीके का ना मैं पुलाव भी बना, पुलाव बनाती हूँ, तो पुलाव मतलब वही सारा सब्जी वगैरह डाल के और नॉर्मल जो चावल हम लोग बनाते हैं वो वाला चावल डाल के इस तरीके का वेज पुलाव। तो वैसे तो बासमती राइस से पुलाव बनता है, तो सिंपल वाला मैं चावल डाल के पुलाव बनाती हूँ ना, तो वैसा बच्चों को पसंद नहीं आता है। और फिर दाल उसमें डाल के खिचड़ी बना देती हूँ ना, तो बच्चे अच्छे तरीके से खा लेते हैं। तो इसी वजह से मैं अभी यहाँ पे खिचड़ी बना रही थी, सारे सब्जियों को भून के मसाले वगैरह डाल के, दाल चावल ये सारे मैंने डाल दिया है, पानी डाल दिया है। इसके बाद जो है लास्ट में ये धनिया की पत्ती डाल दूँगी और इसमें दो सीटी, दो से तीन सीटी करीब जो है लगा देती हूँ ना तो खिचड़ी बहुत अच्छी तरीके से बन जाता है। उसके बाद अभी मैं बना रही थी टमाटर की चटनी। फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी ये देखिए मेरा खिचड़ी जो है बन गया है और बहुत टेस्टी लगता है इस तरह का खिचड़ी। मतलब सारा सब्ज़ी वगैरह मिक्स मिक्स करके। तो इसमें और भी कुछ कुछ सब्ज़ी रहता ना तो और अच्छा लगता खाने में। तो मैंने ना तो ये है आज का हमारा खाना, खिचड़ी और टमाटर की चटनी और अभी हम लोग खा लेते हैं। अभी मनीषा का खाने का मन नहीं है तो मनीषा अभी नहीं खाएगी तो मैं मैं और डुग्गू अभी खाने वाले हैं। तो चलिए अभी।
तो यहाँ पे ये देखिए मैं गाजर का हलवा बनाने वाली थी सुबह तो सुबह नहीं बनाई तो अभी मैं मतलब शाम को अभी मैं बनाऊँगी तो गाजर का हलवा का वीडियो जो है नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूँगी। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अगर आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।